स्लाम वालेकूम दोस्तों वेलकम टू नीव वीडियो आर्ट्स का वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग है मैं वह बाहिंदर में माशाला व्यू देख लो पहले और एडी गोट फाम पे जा रहे हम यह रास्ते का व्यू है माशाला तो आई यह दानीज भाई से मिलते है स्लाम कि दानीज भाई क्या हवा चर रही है इदर हाइट पर है ना भाई बहुत हाइट पर माशाला रहने के वज़े से हवा अगेरा माशाला भोथ अच्छी चल दिया सामने समंदर सही है बक्रे लेने आओ और फुल इंजॉय करो दानीज भाई के फाम पे नहीं यह मावरा पन शाया को निमावराम चाओ तो रानीज भाई पूरा रास्ते का विउव लेगते हुए जाएंगे साला इंशाला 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 इपने दोस्तों की यह भी अपना पूरा आम के घीरा हुआ है तो दानीज भाई माशाला फाइनली हम पाम पे पहुच गए माशाला यहां पे पूरे आम के जाड़ लगे हुए चारो तरफ आम का बाई पूरा एक अईसा है पूरा नेचरल इन्वार्मेंट है पूरा है और रात मेरा थंड़ा भी लगता हुआ अलहम दिल्ला एक्दम मस्ट थंड़ा हो जाता हुआ इतनी शिद्दत की गर्मी में इदर हवा चल रही है सबर्दस तो अपना जो यह फार्म है यह एडी गोट फार्म एडी गोट फार्म तो यह कितने टाइम से रन कर रहे है यह तो बड़े लेवल पर आगे के लेवल पर लेकर के चलेगे तो इसमें क्या रहेंगा अभी फिलाल कुरू सीजन चल रहा है तो सीजन के हिसाब से ट्रेडिंग चल रही है और एक बार सीजन निकल के गया उसके पना में फोकस पलाई का रहेगा इंशाला अभी आप करेंगे यहां पर सेट अप करेंगे कभी यह वीडियो में आपके ट्रेडिंग के जानवर देखेंगे अधी गोट फार्म यह माशाला आपका जो फार्म में पूरा एलिवेटेड है पूरा उपर है और एडी इसके नाम पर है यह मेरा लड़का है एहमद मेरा नाम दानिश तो है ए और मज़ा आ रहा है सलाम कर दो वालेकुम असलाम आजो अनिश भाई नानिश भाई एलिवेटेट फार्म का एक बूद बड़ा फाइदा रहता है कि जानवर साफ सुत्रे रहते सारी गंदगी नीचे निकल जाती है भाई सबसे पहले तो देखो कितनी सफाई है माशाला इदर फार्म पे अलहां दिल्ला बद जारा भी इसमेल ने आरी आपके फार्म पे वेंटिलेशन है ना चारों अब बेंटिलेशन है और यह पंक्या मीशा चलते रहते हैं 24x7 वाह तो अभी यह माल जो सेलिंग आए वो देख कि आपने पास लहेंकिन गरदी नहीं करना इस वजे से अपूने कम माल लेकिन यह माल जाये ऑपना दूसरा माल आ जाए और यह माल पुरा सेट है पूर्व पंदरा बीस दिन हो गए यह माल यहीं पर है यह लेने वाले को कोई तकलीफ नहीं है बस माल लो बस खिला और अगर लेकर कोई आपके पास भी रखे तो जगा तो अवेलेबल है माशाला तो बखरे दिखाएंगे यह माशाला बखरा दानीज बाए जिए जितने भी बखरे देंगी यह सब नग पर है यह किलो पर है तो यह क्या रीट के बखरे यह यह रेट कैसा है ना भाई जैसा 50 गेजी के अंदर है अपने पास 45 केजी से लेके 80 केजी तक अभी माल खड़ा है तो 50 के अंदर जो है वह अपने लोग देंगे 485 के करीब और उसके उपर का जो आपामठा싼 से सटाठ होंगा हाँ 2ःट इसे स्टार्ट है जो यह सबसक्का फांटोंस तर्ट कुछ सवाफ़ीटा की भी बखरेंगे को र 안내 की वहnya जाय से वाला भाइक पूरा सुज़गों वी यह वाला भी सवाफसो के रेट से लिए वी सवाफसो के रेट से बख्रे आपके मैं देख रहा हुआ इसे के हर बजट का आदमी कुर्बानी एक रिजट का आदमी कुर्बानी कर सकता है यह बताओ यह कोटा यह थसी कोटा है बाई काड़ो ली यह कैसे खिलो में रहेंगे यह यह भी सवा पास्सो वाले शाइनिंग तो बहुत दिख रही है सब बखरे साफ सुतरे दिख रहे है पुरा फ्रेश माल है फार्म पे से सेट माल लेने का यही फाइदा रहता है लोग सोचते हैं कि हम बाहर से मंगाएंगे देवनार से लेंगे लेकिन जिसको मालूमाते वह एक अलग चीज है नहीं मालूमाते तो वह सेट नहीं कर पाते यह तुम जानवर देखो सब आराम कर रहे खारे पी रहे और है वह नहीं देते से आराम से अराम कर रहें मतलब एक दम रिलाइकस में फुल शुकून में यह जैसे बख्रा में यह क्या रिट में रहेंगे यह वाला आओ बख्रे बाऊ बता ह। यह वाला यह वाला यह वाला क्या पांसो के रेट से देंगे इसका कलर बैटन देखो इसका और गोल बच्चे हैं माशालला सब जो भी पसंद आता है दानीज भाई को सबीरे यह दातों में कितना है दानीज भाई सब बच्चे जदात पर एक दो रहेगे चार दात पर बाकि सब दो दात यह देंगे देंगे सब्सक्राइब चाब वर्या कोट पयार नितने के दिंगा प्रकाइब आगे से उसकी लाइन देखो है आगे से सीने गाइन देखो वह तो भोट प्यारा कलर आए बहुत प्यारा आगे दिखरा है कालर यह दिखे रही है देखो खुबसूरती का ना पैसा नहीं है अभी जैसे हम आल चॉइस करेंगे ना वैसा रेट है और यह बच्चा वजन में भी है इसमें से जो शीरोई के बच्चे वह लेंगे तो 480 से मिलेंगे बाकी जो कोटा है गुजरी के थोड़े मिक्स में है तो फोन पे इंशालला न हो भी रहेंगा हो कईसे रानिजभाय कोई कोई पांच बच्चे लेते गुरूप बना के लेते कोई दस लेते तो वह सब्सक्राइब हो जाएगा इसमें अभी टोटल कितने बच्चे इसमें 19 है 19 बच्चे 19 19 19 के तीन बाड़े अपने पर से वेट मशीन भी नहीं लाए रा है यह तो में को ऐसे लग रहा है पूरा फोरेटी वाला माले यह पूरा इसमें यह बाड़े में कुछ बख रहे है इसमें जैसा मैं बोला ना वेट के उपर है वेट अगर है वी चड़ गया उन लोगों का तो उसका रेट अलग हो जाएगा यहनि कितना पचास के उपर अचरी आज बेच़ रहे हैं यह अपना सेत्न माल पूरा अलें दरो यह कि बख्रों में शाइनिंग को रख्शी लिख रही है इस के पूरे बख्रे साथ fusthrey भाई यह विश्य को देख लों कित्प लोग त्याम आघंगा पकड़ के रखो ना बयातना सो बदो रोक रहे रोक यह जीरो आए इसे दो पुरे 50 किलो का बक्रा राउंड फिगर पचार राउंड फिगर पचार चिकना बच्चा तलर देखो शाइनिंग देखो उसके कलर में बच्चे के यह क्या रेट में यह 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 480 से देए 480 से यानि कितना हुआ 25 और 24,000 का अप्रोक्स चोबीस हजार रुपे में यह आपको बच्चा आ जाएंगा थोड़ा निकालो इसको फूरा फुटबॉल बच्चा है एकदम गोल बच्चा है इसके अन्रे शाइनिंग कुछ अलग ही है जैसे फर्वा जानवर ब इसलिए बेट करके बता रहें कि लेने वाले को अंदाज और क्लेरिटी भी हो जाएगी ना सामने देख लो इनका भी स्क्रीन शॉट मार के आप भेज सकते दानीज भाई को यह भी आराउंड अराउंड उतना ही है उतना ही है फिफ्टी केजी फिफ्टी वन फिफ्टी वाला रहा हुआ है उसने एक मिनिट एक मत देखो आराउंड यह वह यह लगए बर अबर फिफ्टी केजी का बाई यह भी ट्वेंटी फॉर थाउजन का अपरॉक्स देख लो ट्वेंटी फॉर थाउजन में दानीज भाई को इस्क्रीन शॉट मार के भी भेज सकते है चला एक सुजर दिखा देंगे वेट करके यह 525 यह 525 देखो जीरो हो गया डाल दो इसको भाई यह रानीज भाई 525 यह 525 मारो कैल्सी देखो गित्ता हो गया यह वता रहा है 62 पकड़ो पाय नीचे रखा हुआ एक में नीचे रखा है बहुत दिर रहा है 63 63 कितना आ रहा है 33,000 रुपए निकलो साड़े 33,000 रुपए का बकरा यह देखो माशाल्ला फूल हेवी बड़ा सूजात आपको मिलेंगा सिर्फ रुपए में पुरा भरा वा वच्चा दानिश भाई यह लेकर अगर अपने पास रखे तो इनका क्या रहेंगा पलाई का इत तक पलाई बड़ाई प्री यह तो आपने बताए ने में ऑफर है यह यह इसा ले जाना चाहिए वैसा ले जा सकते तो सकते अब प्लाई भी इंक्लूडे वाह क्या बात है यह तुमने कुछ आफर दिये दानिश भाई बहुत से लोग बखरा ले ले लेते लेकिन सोचते के बाई फिर उसके उपर और खरचाएंगा जैसे अभी हमने दिखा है दो बखरे चौबीस हजार रुपे के पिरो चौबीस हजार त जो अभी लेकर के रखेंगे वह एक दो किलो जो उठा लिए वह उनका बेनिफिट है और खाने पीने में तो कोई कमी नहीं हुआ देखो ना एक भी बच्चे का पेट देखो सारे तुमको गोल दिखेंगे सब गोल दिखेंगे तुमको इसका कलर देखो कलर तो भाई यह जा सकते हो सीधा नीचे तो इसमें क्या होता है जानवर एकदम साफ सुत्रा रहता है एकदम साफ है ना यह तीसरा बाड़ा है टोटल बकरे दानीच बाट करने अपने पास यह जो है वह साट जानवर यह वह सब ट्रेडिंग वाले ले तो उसको एक बेस्ट मिल जाएंग है वह जो ऐसा रहेगा वह बैठ कर बात कर लइगा लेकिन बंबय में बहुत से लोग ले लेते 20-30 बकरे भी ले ले लेते लेकिए यह लेकिन लाइट जाने के बावजूद भी आजू-बाजू-आम के बाद नम्बर बोलो 797942010 और किसी को देखना हो तो यह सब यह इदर सबसे नियरेस लैंडमाख है यूटन सी रिसॉर्ट यूटन सी रिसॉर्ट दाले यह ना तो उसके उससे अपना फार्म हाडली 5 मिनिट्स के दूरी पर है यूटन सी रिसॉर्ट चौक और जैसे मुझे तो ट्रेन से आया तो बाहिंदर से रिक्षा पका शेरिंग और वहां से आप पीकप कर लेंगे कोई मसला नहीं है पुरा सेट माल है दानीजबाय को कॉल करो और 480 का भाव है और 525 रुपे सफेद बखर है वाइड माल है और उसमें एक बेनिफिट ही है कि जो भी बखरा आप लेंगे तो जो पे और बोलना चाहूगा कैसा है ना अभी तुमको भी मालूम है 480 के रेट से अप उन जो जानवर देंगे ना उस उन लोगों का ऐसा रहेगा कि अगर ले जाना है तो लेकर जा सकते लेकिन अगर वो अपने पास रखते है 480 वाले तो मैं उन लोगों के उपर अगर तुम हिस बीस दिन बाद लेके जाएंगे ना तो यह 430 440 के बाव से इनको मिलेगा बराबर समझ रहे अगर कैल्कुलेशन करेंगे इसाब किलो एवरेज आइसा पकड़ो वेट जो इसाब से तुम खिला रहे पिला रहे तीन किलो भी अगर बखरे ने बढ़ा दिया और इधर इतनी करने के लिए तो कोई-कोई लोग अलाउड नहीं करता है जहां पर आलाउड है जो लेना ले जाना शाहते वह ले जा सकते जिसको रखना है पलाई पर अपने पास वो रहे जाएंगे अपने पास ठीक है रानीज मैं स्लाह हो लेगे वालिम स्लाम